नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसका नाम है कबूतर और बहेलिया। ये कहानी मैं आपको चित्रों के माध्यम से सुनाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कहानी कबूतर और बहेलिया। क्या होता है कि एक बार जंगल में एक बहेलिया आया। बहेलिया कौन होता है? जो पक्षियों का शिकार करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहेलिए ने पक्षियों को पकड़ने के लिए अनाज के दाने डालकर एक जाल बिछा दिया। फिर क्या हुआ? जिससे जो पक्षी दाना चुगने के लिए आए वह जाल में फंस जाए। कुछ देर बाद क्या होता है? कुछ देर बाद कबूतरों का एक झुंड वहां से गुजर रहा था। तभी उन्होंने अनाज के दाने देखे। किसके दाने देखे? अनाज के दाने देखे। वे दाने चुगने के लिए जैसे ही बैठे जाल में फंस गए। अब क्या हुआ? अब कबूतर उड़ नहीं पा रहे थे। तभी एक बूढ़े कबूतर ने सब कबूतरों को एक साथ उड़ने के लिए कहा, जिससे वह जाल को भी अपने साथ उड़ाकर ले जाएं। तभी कबूतरों ने उस बूढ़े कबूतर की बात मान ली। फिर क्या हुआ? फिर क्या था, सब कबूतर एक साथ जाल लेकर उड़े और अपने दोस्त चूहे के पास पहुंचे। किसके पास पहुंचे? चूहे के पास पहुंचे। चूहे ने जाल को काट दिया और सारे कबूतर आज़ाद हो गए। तो देखो प्यारे बच्चों, आज मैंने आपको कौन सी कहानी सुनाई है? कबूतर और बहेलिया। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें आपस में मिलकर रहना चाहिए और बड़ों का कहना मानना चाहिए। धन्यवाद।